Hello everyone, I welcome all of you in one more physics experiment from class 12th and the aim of the experiment that is to find out the refractive index of a liquid by using convex lens and plane mirror तो आज हम एक्स्परिमेंट के अंदर एक लिक्विड का refractive index find out करेंगे with the help of the convex lens and plane mirror तो इस एक्स्परिमेंट में हमें कौन कौन से अपर्टस की जरूदपर्ति इसको देख लेते हैं तो सबसे पहले हमें चाहिए एक कॉन्वेक्स लेंस यह जो कॉन्वेक्स लेंस है इसका rough focal length है around 17 cm तो rough focal length आप निकाल सकते हो इसका फिर हमें चाहिए एक plane mirror ठीके फिर हमें जो liquid जिसका हमें refractive index find out करना है ठीके और एक needle चाहिए बराबर जो कि हमारे लिए object needle का काम करेगी बराबर और एक हमारे पास एक half meter scale है तो यह सारे apparatus है जो हम इस experiment में use करने वाले है तो experiment को start करने से पहले इसका थोड़ा सा theory समझ लेते इसका थोड़ा सा logic समझ लेते कि इस experiment में हम क्या करने वाले है और किस तरह से इसको perform करेंगे बराबर तो सबसे पहले हमें क्या करना है तो यह हमारा वर्टिकल स्टेंड है और वर्टिकल स्टेंड के उपर हमने यहां पर इस तरह से एक अबजेट निडल को प्लेस करना है ठीके यहां पर नीचे की तरफ यह कॉन्वेक्स लेंस और प्लेंड मिरर दोनों रहेंगे ठीके अब यहां पे हम किस तरह से observations को follow करेंगे, किस तरह से इसको observe करेंगे, उसको समझते हैं कि सबसे पहले इस सरह से इसको arrange करने के बाद, हमें क्या करना है, तो हमें from the top side, मतलब जिस तरह से हमें finger को locate कर रहा हूँ न, यहां से हमें इस needle को देखना है, through this particular lens and mirror तो हम जब इस needle को इसे top से देखेंगे, तो हमें इस needle का real and inverted image दिखाई देगा, तो आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से आपको image दिखाई देता है, ठीके, तो यहां पे आप देखेंगे, तो आपको इस needle का यह रहा, आप देखे, इस needle का image आपको दिखाई दे है अंधर ठीक है तो इसको पहले आपको अबजर्व करना है now what is the next step okay next step step में हमें क्या करना है तो इसके अंदर हमें ये करना है कि अब हमारे पास जो system है उसमें सिर्फ एक lens है उसके नीचे एक mirror रखा हुआ है और हमारे पास एक object needle ये जो lens है इसका rough focal length 17 cm है बराबर तो हम सबसे पहले इस lens और mirror के help से इस object needle के लिए parallax को remove करेंगे तो parallax कैसे remove किया जाता है वो हमने last experiment में perform किया था बराबर तो उसको remove करते है तो remove करने के लिए क्या करना है आपको तो आपको object needle को up and down आप move कर सकते हो इस needle को with the help of this attachment okay तब up and down इसको move करिए और move करने के बाद आपको क्या करना है तो इस object में से light के जो rays जा रहे है वो light के rays कैसे travel करेंगे तो जिस moment पे आपका parallax remove होगा बराबर तो यहां पे diagram में ने यहां पे draw किया हुआ है कि object में से light के rays इस तरह से travel करेंगे पहले lens में से जाएंगे lens में जाने के बाद reflect होने के बाद वो बिलकुल parallel हो जाएंगे parallel होने के बाद वो plane mirror पे strike करेंगे और plane mirror पे reflect होने के बाद क्योंकि वो plane mirror पे बिलकुल नौर्मल इंसिड़न्ट होते है, तो प्लेन मिरर से रिफ्लेक्ट रोने के बाद, उसी पाथ से वापिस पॉइंट ओपर आएंगे तो इसी तरह से अपने यहां पर देख सकते हो कि हमने दो रेज बनाए, तो रेज इसे जा रहे है लेंस में reflect होने के बाद वो plain mirror को strike करेंगे plain mirror से reflect होने के बाद वो again उसी path को follow करते हुए point ओपर आएंगे और point ओपर दोनों again मिलेंगे तो point ओपर ही आपको इस object का needle मिलेगा तो आपको उसी तरह से जब आप top view मतलब यहां से इस point से जब आप इसको observe करोगे इस point से जब आप इसको observe करोगे तो जब आप उसको observe करोगे तो आपको object needle और image needle की tip to tip match करनी है top view से और फिर अपने head position को इस तरह से move करना है तो जैसा हमने optics के experiment में देखा था कि हमें parallax को remove करना है बराबर और जिस location पे आपका ये parallax remove हो जाता है वो आपका final reading हो जाएगा बराबर जो हम observation table में record करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कैसे किया जाता है बराबर तो सबसे पहला observation हमें ऐसे लेना है तो ये हमारा पहला reading मिलेगा बराबर जिसके अंदर हमने सिर्फ convex lens और plane mirror को place किया हुआ है और जब ये parallax remove करने के बाद जो इस distance हम measure करेंगे बराबर from the lens ये हमें इस lens का focal length देगा मतलब उस तरह से में इस lens का focal length मिलेगा तो ये हमारा पहला set of observation होगा इसके बाद हमें क्या करना है next step के अंदर कि जिस liquid का आपको refractive index आपको use करना है या मतलब find out करना है तो उस liquid को यहां पर आपको place करना है मतलब यहां पर इसके कुछ drops यहां पर आपको use करने है ठीक है उसके उपर आप इस lens को रख दोगे बराबर तो इस mirror और lens के बीच में उस liquid की film बन जाएगी बराबर तो जिस तरह से यहां पर मैंने diagram में draw किया हुआ है तो water के एक film बन जाएगी बराबर तो यह एक तरह का liquid lens बन जाएगा आप यहां पर देख पा रहे हो कि उपर आपका convex lens है नीचे आपका plane mirror है और बीच में इस तरह से liquid का एक layer बन चुका है जिसको हम liquid lens बोलते है और यह जो liquid lens है वो आपका plano-concave lens जैसा है plano-concave lens, plano-concave lens मतलब उसका एक side plane है यहां पे और उसका अपर side concave shape में बराबर तो यह plano-concave lens बन जाएगा तो अब हमें next step के अंदर हमें क्या करना है liquid को use करने के बाद again हम फिर से यह जो नहीं अब क्योंकि आपका lens change हो चुका है तो अब आपको क्या मिलेगा एक नया position मिलेगा object के image के लिए ठीक है तो अब आपका जो image है वो अब जो पहला इस तरह से थोड़ा ऊपर की तरफ मिलेगा बराबर तो ऊपर की तरफ आपको इस needle को shift करना है upper side पे बराबर तो upper side पे आप shift करोगे और अगेन आप इस object needle और उसकी image के बीच में image भी आपको यहां पे बनेगी इस तरह से जिस तरह से मैंने finger को रखा हुआ है बराबर जो मैंने आपको explain किया रे डाइगरम के किस तरह से light जाएगी तकरा के उसी रास्ते से वापिस आएगी और इसी तरह से अगेन आपको image मिलेगा लेकिन अब यह जो image है ना वो previous reading से ऊपर की तरफ मिलेगा higher height पर मिलेगा ठीक है तो अगेर आपको इसका parallax remove करना है और parallax remove करने के बाद आप फिर से यहां से distance not down करोगे और अब यह जो distance not down करोगे तो आपको यहां पर combine focal length मिलेगी हमारे पास ही एक्वेशन है that refractive index that is equal to 2 minus r upon f तो 2 का मतलब होता है focal length of the convex lens जो हमें first measurement में लिया without liquid बराबर और दुबारा जो में मिलेगा f that is a focal length of the compound lens मिलब कमबाइन जो लेंस बनेंगे formed by the convex lens and plano-concave lens of water बराबर तो दुबारा जब हम भी reading लेंगे liquid को use करने के बाद तो जो focal length मिलेगी that will be the compound focal length तो compound focal length हमें एक बार निकाल लिए और convex lens की focal length एक बार निकाल लिए और इस ही equation में अगर हम इसको use करेंगे तो हमें इस water के refractive index मिल जाएगी बराबर तो इस तरह से हमें इस experiment को perform करना है ओके तो अग हम इस experiment को perform करेंगे और perform करने से पहले इसको observation टेबल एक बार learn करते कि observation टेबल में हमें कौन-कौन से चीज़े use करने है किस तरह से parameter को set करना है तो यहां पर सबसे पहले जो column है that is a convex lens placed on the plain mirror तो सबसे पहले हमें plain mirror के उपर सिर्फ convex lens प्रेस करना है बराबर और फिर हमें क्या करना है object needle और image needle के बीच का parallax है वह हमें remove करना है और जब हम remove करेंगे और फिर हमें distance measure करना है distance between the object needle and the lens मतलब lens से हमें object needle का distance measure करना है जो मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा और फिर mirror से हमें distance measure करना है तो दो बार हम अलग-अलग distance measure करेंगे from the lens, from the mirror of the object needle और उस दोनों distance का हम average करेंगे तो हमें focal length of the convex lens में लेगे पराबर और second जो column है focal length of the convex lens a plus b by 2 third column में हमें convex lens placed on the plane mirror with the water in between तो बीच में हम water को pour करेंगे ठीक है, तो water film बन जाएगी और एक plano-concave lens बनेगा water का plano-concave lens तो फिर हम again parallax को remove करेंगे between the object needle and image needle okay, image उसका, ठीक है और फिर हमें distance निकालना है distance between the object needle and the lens and distance between the object needle and the mirror ये दोनों distance को not down करेंगे और उसका average लेंगे तो हमें एक नया focal length मिलेगा और ये जो focal length होगा वो combined focal length होगा combined focal length मरला किसका तो इसमें दो lens बन जाते हैं जब आप liquid को use करोगे तो वहाँ पे दो lens बन जाएंगे एक आपके liquid का liquid lens जो की plano-concave होता है और दूसरा आपका convex lens और उसका combined focal length मिलेगा और फिर ये equation हम use करेंगे calculation में और ये equation lens maker formula से derive किया गया है जो आप अपने manual में या textbook में या lens maker formula को use करके इसको derive कर सकते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले हमारा जो reading है वो हमारे पास simple setup आप देख पा रहे हो कि ये आपका plane mirror है ठीक है उपर हमने convex lens को place किया हुआ है और object needle को रखा हुआ है बराबर तो मैंने जैसे starting में बताया इसका जो rough focal length है वो 17 cm है तो आप कोशिश करिए कि इस needle को 17 cm के आसपास इसको arrange करिए और उसी में आप तब पहला parallax remove होगा पर आपको focal length मिलेगा convex lens का ठीक है तो हमने यहाँ पर set किया हुआ है पहले reading के लिए बराबर तो हम यहाँ पर दिखाएंगे कि किस तरह से आपको parallax हो रिमूव करना तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि इस तरह से पहले तो आपको object needle और उसकी image को tip to tip joint करना है अपनी eye side पर आप देख पा रहे हो भी और फिर आप जिस तरह से हम camera move कर रहे है उस तरह से आपको head position को move करेंगे तो दोनो needle object needle और उसका image दोनो एक साथ move हो रहे है अगर यह एक साथ move हो रहे है तो समझ लिए कि आपका parallax remove हो चुका है और आपको आपका पहला reading मिल चुका है ठीक है तो यह remove हो चुका है आप यहाँ पर देख पार है विल्कुल दोनो tip to tip joint है और दोनो एक साथ move हो रहे है तो अब हम इसका distance measure करेंगे इसकी focal length दिका लेंगे तो distance measure करने के लिए क्या करना है आपको पहले इस meter scale को इस तरह से lens के उपर रखना है और यहाँ पे object के needle तक के point तक का distance आपको measure करना है वराबर तो हम आपको दिखाने की कोशिश करें किस तरह से distance को measure कर सकते है ठीक है तो distance आप इहां पर देख पार हो it is around यह हमारा distance जो है वो हमें मिल जाता है around 17 cm ठीक है आप 17 cm देख पार हो कि 17 cm पर हमें इसका distance मिला हुआ है तो यह हमारा पहला reading आ जाता है 17 cm that is our first reading बेराबर distance between the object needle and lens कोंसे column के लिए convex lens placed on a plane mirror अब हम यहीं distance measure करेंगे मिरर से तो lens हटा देते है और mirror के ऊपर scale रखना है और mirror से distance को measure करना है तो mirror से distance हमें मिलता है around 18.1 ठीक है तो यह 18.1 आप यहा पर देख पार हो तो this is 18.1 तो यहाँ पे आपका 18.1 distance मिल जाता है अब हम इसका average निकाल लिए और average जो हमें मिलता है that is around 17.5 बरावर आप इसका average इसके around निकाल सकते हो ठीके तो यह average आपको मिल गया है A plus B by 2 अब हमें क्या करना है अब हमें जिस liquid का refractive index find out करना है उस liquid को यहाँ पे हम उसके कुछ drops यहाँ पे डालते हैं ठीके इसके उपर आपको lens रख देना है और आपको यह ensure करना है कि बिल्कुल अंदर एक भी bubble form ना हुआ ठीके आपके इस film जो बनती है आपके liquid की उसमें बिल्कुल एक भी bubble नहीं होना चाहिए और यहाँ पे आप देख पा रहे हो बिल्कुल clear आपको दिखाए दे रहे है बढ़िया सा एक lens फॉर्म हो चुका है लिक्विड का ठीके अब हम फिर से क्या करना है फिर से इस needle को upside पे move करेंगे आपका image जो आप मिलेगा वो higher height पे मिलेगा बराबर तो आपको needle को ऊपर की तरफ move करना है और दिरे दिरे move करते रहना है और साथ में आपको absorb करते रहना है कि किस point पे parallax remove हो रहा है आप थोड़ा एक दो centimeter move करिए और फिर tip to tip match करके देखिए कि parallax remove हुआ के नहीं हुआ तो ऐसे करते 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 आप उस location पे पहुँचोगे जहां पे आपकी image form हुई है with this combination और अगेन आपका parallax वहाँ पे remove होगा तो आईए इसको देखते कि किस सरा से remove होता है तो हमने इस needle को उपर की तरफ move किया हुआ है ठीके थोड़ा उपर इसको उठा लिया और अपने अगेन इसके इंदर parallax को remove किया हुआ हुआ ठीके आप एक बार फिर से इसको अबज़ो करिए कि देखिए ये liquid film के थूरू आपका parallax remove हुआ के नहीं हुआ तो पहले आपको tip to tip match करना है और tip to tip match हो जाने के बाद आप इसको horizontal move करवाएंगे तो दोनो needle और उसका image दोनो एक साथ move हो रहे हैं ठीके मतलब कि आपका parallax remove हो चुका है this is how you have to observe तो यह आपको image की location मिल चुकी है through this combination of the lens कि दोनो लेंस मिलकर जहां पर image बना रहे है वो location आपको मिल चुकी है ठीके तो यह distance को अगें आपको measure करना है अगें से चीज करनी है आपको scale यहापर रखना है lens के उपर और lens के उपर से आपको इसका distance measure करना है यह distance है around 25.5 cm बराबर तो आप इसको observe करिए तो 25.5 cm आपको यहापर distance दिखाई दिए रहे है ठीके तो यह 25.5 हमें यहापर नोल्डाउन करना है Convex lens placed on a plane mirror with the water in between that is a distance between the object needle and the lens that is 25.5 cm अब हमें फिर से क्या करना है इस lens से इसका sorry mirror से इसका distance measure करना है तो mirror पे scale रखेंगे हम ठीक है और mirror पे scale रखने के बाद अगेन इसका distance measure करेंगे तो this is around 26.5 बराबर आप इसको closely observe करिए तो आपको पता चलेगा it will be 26.5 थोड़ हम इसको focus करेंगे तो यह आपको दिखाए दे रहा है 26.5 ठीक है तो अब इन दोनों का जो average हमें निकालना है a1 प्लस b1 बाइ 2 तो यह हमें मिल जाता है 26 cm तो हमारा पहला set of observation रेडी हो चुका है ठीक है आप इसी experiment को दुबारा भी perform कर सकते सेम प्रोसीजर दुबारा आपको इस liquid को साफ करके हटा देना है अगें simply एक plane mirror और उसके उपर convex lens आप प्लेस करोगे अगें आप parallax remove करोगे अर्लियर आपको 17 पे मिला था आप फिर से एक बार चेक कर सकते हो हो सकता है अपका point एक दो एमेम अपन डाउन हो बराबर parallax तो अब इस तरह से आप एक दो बार इस experiment को perform कर सकते हो और इसका एक और set of observation ले सकते हो हमने एक और set of observation लिया था जिसमें हमें कुछ इस तरह से value मिले थी यह value change हो के मिल गए थी 16.9 और यह value मिला था हमें 18 from the mirror तो इसका जो हमारा average आता है that is equal to 17.4 cm और with the liquid with this water यह हमें जो मिला था वो 25.4 cm और 26.4 cm तो इसका जो हमें average मिला that is equal to 25.9 cm अब हमें क्या करना है इसका mean निकाल देना है इसका mean निकाल लेंगे तो mean मिलेगा हमें 17.45 जिसको मैं around 17.5 cm consider कर लेता हूँ ठीक है तो that will be easy for us उसी तरह से हमें इसका भी mean निकालना है बराबर तो यह focal length of the glass हमें मिलता है that is equal to glass मतलब की हमारा convex lens ठीक है तो 17.5 cm जो हमें मिला इस से हम अगर हम इसका average निकालते है तो average हमें इसका मिलता है that is around यह 26 cm तो यह जो focal length मिला that is a combined focal length यह combined focal length है combined focal length of the convex lens and plano poncave lens मतलब की liquid lens और convex lens दोनों का combined focal length है ठीक है और यह हमारा सिर्फ convex lens का focal length है और अब हमारा calculation हो जाता है 2-fg upon f मतलब की 2-17.5 divided by 26 तो अगर हम इसको perform करें तो इकार मैं आपको perform करके दिखाता हूँ 17.5 divided by 26 तो यह answer आता है 0.67 तो 2-0.67 तो यह हमारा index of the water that is equal to 1.33 और यही हम value use करते है theory में भी और यह हमने practically measure करके देखा कि yes the refractive index of the water is 1.33 तो हमारा result बन जाता है the refractive index of the water using convex lens and plane mirror that is 1.33 तो इस तरह से हम water का refractive index find out कर सकते है with the convex lens and plane mirror और आप और भी कोई transparent liquid हो आपके पास उसका भी refractive index index इसी method से find out कर सकते है तो यह हमारा experiment था from the class 12th that is a refractive index of water using the convex lens and plane mirror. Thank you.